नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। 1 July 2023 सावन महीने से पहले अंतिम प्रदोष पर कर लीजिएगा एक दिए और काले तिल का महा उपाय। जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी आपको हाथों हाथ मुक्ति। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, 4 July 2023 से सावन का पवित्र महीना शुरू होने जा रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार सावन महीने की शुरुआत होने से पहले ये जो शनि प्रदोष 1 July 2023 को पड़ने जा रहा है। इस दिन अगर आप विधि विधान से व्रत रखते हैं और उन उपायों को करते हैं जिसके बारे में आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, तो आपको साक्षात भगवान भोलेनाथ और शनि महाराज जी की कृपा एक साथ मिल सकती है और ऐसा मौका वर्षों में मिलता है। सनातन परंपरा में भगवान शिव एक ऐसे देवता हैं जिनकी पूजा करने से शीघ्र ही उनकी कृपा मिल जाती है। मान्यता है कि देवों के देव किसी व्यक्ति से तुरंत ही प्रसन्न होकर के उसको वो आशीर्वाद देते हैं जिसके बाद उस व्यक्ति के जीवन से दुख, समस्याएं और परेशानियों से उसको मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के बता दे, कोई भी शिव भक्त अगर प्रत्येक कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि यानी प्रदोष व्रत को विधि विधान से करता है तो उसके जीवन में आ रही सारी बाधाएं दूर हो जाती है। उसके जीवन में किसी भी प्रकार के रोग, शोक का उसको भय नहीं रहता है। इसीलिए दोस्तों, 1 July 2023 को पड़ने वाले इस शनि प्रदोष के दिन अगर आप वह उपाय कर लेते हैं जिसमें आपको साधारण से एक दीपक लेना है और कुछ काले तिल के दाने लेने हैं, तो आपको एक साथ भगवान भोलेनाथ और भगवान शनि महाराज जी की वो कृपा मिल सकती है जिसके बाद आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कैसे एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के दुखों से, परेशानियों से और दिक्कतों से हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी और आपके जीवन में आपको धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों, हर माह में दो प्रदोष व्रत पड़ते हैं। प्रदोष व्रत के लिए पूरे दिन विधि विधान से भगवान शिवजी की पूजा की जाती है। सोमवार के दिन पड़ने वाले प्रदोष व्रत को सोम प्रदोष कहा जाता है। मंगलवार के दिन पड़ने वाले प्रदोष व्रत को भौम प्रदोष कहा जाता है। इसी प्रकार से बुधवार के दिन पड़ने वाले प्रदोष व्रत को बुध प्रदोष व्रत और शनिवार के दिन पड़ने वाले प्रदोष व्रत को शनि प्रदोष व्रत कहा जाता है। इस साल केवल सिर्फ एक शनि प्रदोष व्रत पड़ रहा है जो बहुत ही शुभ योग में पड़ने जा रहा है। और इस दिन मान्यता अनुसार अगर आप भगवान भोलेनाथ और भगवान शनि महाराज जी की उस प्रकार से पूजा करते हैं जैसे हमारे वेद पुराणों बताया गया है, तो दोस्तों इतना ही करने भर से आपके जीवन के हर समस्याओं से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी।
हिंदू पंचांग के अनुसार शनि प्रदोष व्रत 1 जुलाई 2023 को पड़ेगा। पंचांग के अनुसार आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि 1 जुलाई 2023 को रात एक बजकर सोलह मिनट से शुरू होगी। इसका समापन 1 जुलाई 2023 को रात्रि ग्यारह बजकर सात मिनट पर होगा। भगवान शिवजी की पूजा के लिए सबसे उत्तम समय हिंदू पंचांग के अनुसार शाम सात बजकर तेईस मिनट से लेकर के रात नौ बजकर चौबीस मिनट तक का रहेगा। अब आपको हम एक एक करके उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको इस शनि प्रदोष के दिन करना है और इन उपायों को करने के बाद आप मान के चलिए आपको साक्षात भगवान भोलेनाथ और भगवान शनि देव जी की कृपा और आशीर्वाद एक साथ मिलेगा और आपकी कोई भी मनोकामना होगी वो अवश्य ही पूरी हो जाएगी। इसलिए अगर आप भी जानते हैं कि भगवान भोलेनाथ और भगवान शनि देव जी की कृपा आपके और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं। भगवान शनि देव जी की कृपा से आपके जीवन, आपका भाग्य हमेशा आपका साथ दे और आप हमेशा संकटों से बचे रहे। तो दोस्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शनि महाराज जी की। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो इस शनि प्रदोष यानी 1 जुलाई 2023 के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वो आके हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन है, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में सदैव धन का आगमन बना रहे हैं, आपके जीवन में इतना धन आए फिर आपको धन की कभी कमी ना हो, आपके जीवन में धन संबंधित परेशानी ना हो और आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएं, तो इस शनि प्रदोष के दिन आपको बस एक साधारण सा उपाय करना है जो आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। आपको कुछ चीजें चाहिए होंगी, जैसे आपको एक चाहिए गाय के दूध से बने हुए घी जिसको आपको रखना एक दीपक में, आपको चाहिए एक तांबे का लोटा जिसमें आपको गंगा जल भरना है और 108 काले तीन के दाने डालना है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, एक शून्य आठ एक एक शून्य आठ एक शून्य शून्य आठ इस तरीके के जो अंक होते हैं भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय होते हैं। इस तरीके के अंकों का प्रयोग भगवान भोलेनाथ की पूजा में किया जाए तो पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है।
तो आपको बस यही करना है कि एक तांबे के लोटे में गंगाजल डालना, उसमें 108 काले तिल के दाने डालना है। आपको एक गाय के दूध से बने हुए घी का दीपक लेना। अब आपको 1 जुलाई 2023 के दिन सुबह उठना है, नहाना है, धोना है, भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। भगवान भोलेनाथ के मंदिर चाहिए। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाने के बाद इसी एक लोटे जल में जिसमें आपने काला तिल डाला है, इससे भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कर दीजिए। ध्यान रखिएगा, भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करते वक्त आपका मुख उत्तर की तरफ होना चाहिए। अब वही शिवलिंग के पास आपको इस दीपक को जलाना है और आपको 1008 बार ओम नमः शिवाय का जाप करना है। इतना भर अगर आपने इस शनि प्रदोष के दिन कर लिया, भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपके जीवन में धन का आगमन तो बहुत तेज हो ही होगा। आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। मान के चलिए कभी भी आपको धन की कमी नहीं होगी। इसीलिए कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, आप चाहते हैं कि आपकी कोई भी मनोकामना है वो एक दिन की पूजा से पूरी हो जाए। आप चाहते हैं कि जीवन की समस्त प्रकार की समस्याओं से, दुखों से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाए, तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। आप लोगों को इस शनि प्रदोष के दिन सिर्फ 108 बेलपत्र भगवान भोलेनाथ को अर्पित करना होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, बेलपत्र भगवान भोलेनाथ को बहुत ही प्रिय है, बहुत ही ज्यादा पसंद है और जो भी व्यक्ति शनि प्रदोष के दिन या सोम प्रदोष के दिन भगवान भोलेनाथ को 108 बेलपत्र अर्पित कर देता है, उसके बाद या तो अपनी मनोकामना बोलता है या अपने दुखों से मुक्ति पाने के लिए भगवान भोलेनाथ के सामने प्रार्थना रखता है। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से उस व्यक्ति के जीवन के समस्त दुख हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं और उस व्यक्ति की कोई भी मनोकामना होती है वो अवश्य ही पूरी हो जाती है। दोस्तों, यह उपाय ज्योतिष शास्त्र के अध्ययन नंबर 84 में लिखा हुआ है और यह उपाय अगर शनि प्रदोष के दिन किया जाए या उपाय खाली जा ही नहीं सकता, तो इस उपाय को अवश्य ही कीजिएगा। इसी प्रकार से मान लीजिए आपके जीवन में आपको शनि दोष लगा हुआ है, आपके जीवन में आपके साढ़े साती चल रही है, आपकी ढैया चल रही है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं। तो दोस्तों, सिर्फ एक दिन के किए हुए उपाय थे जो आपको हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। इन प्रकार के दोषों से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल सकती है। देखिए, एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप किसी पंडित के पास जाते हैं, एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं, आप कहते हैं कि आपकी साढ़े साती चल रही है, आपकी ढैया चल रही है, मंगल दोष है, शनि दोष है, और वो आपसे ये कहता है ये उपाय कर लो, ये दोष खत्म हो जाएगा, तो वो झूठ बोल रहा है। दोस्तों, दोष कभी खत्म नहीं होता है।
दोष के सिर्फ प्रकोप को कम किया जा सकता है और ये जो उपाय हम आपको बता रहे हैं या उपाय करने के बाद आपके दोष जो होंगे उनका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। 1 जुलाई 2023 को सुबह से लेकर के शाम के बीच में काला जूता, काला उड़द की दाल, काला कंबल, काला छाता किसी भी मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुक को ले जाकर के दान कर दीजिए। अगर आपने इतना भर इस शनि प्रदोष के दिन कर लिया, मान के चलिए आपके जीवन में जो भी दोष होगा, मान लीजिए शनि दोष है, आपका साढ़े साती है, आपके ढैया है, इसका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, अगर आपका भाग्य आपका साथ नहीं देता है, आपके ग्रह आपका साथ नहीं देते हैं, आप चाहते हैं कि आपका भाग्य भी आपका साथ दे, आपके ग्रह भी आपका साथ दे, आप जिस काम को भी शुरू करें उस काम में आपको सफलता प्राप्त हो, तो ये महा उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे हैं। शनि प्रदोष के दिन जो 1 जुलाई 2023 के दिन है, आपको सिर्फ क्या करना है कि अपने घर पर सात रोटी बनानी है, सात उतनी किसी भी काले कुत्ते को खिला देना है। अगर आपने सिर्फ इतना कर दिया तो मान के चलिए आपके जीवन काल में आपका भाग्य हमेशा आपका साथ देगा। आपके ग्रह आपके तारे हमेशा आपका इस प्रकार से साथ देंगे कि आप जो भी कार्य को शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। काला कुत्ता भगवान भैरव का वाहन माना जाता है। कहा जाता है कि काले कुत्ते को अगर रोटी खिलाई जाए तो इससे आपके जीवन में आपका जो भी दुर्भाग्य होता है वो हमेशा के लिए आपसे दूर चला जाता है। इसी प्रकार से दोस्तों, अब मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास हो, तो आपको क्या करना है? आप लोगों को सिर्फ शनि प्रदोष के दिन या करना है कि सूर्य अस्त होने से पहले एक काम की जगह पांच तरीके की अलग अलग मिठाइयाँ ले लीजिएगा और आपको एक तांबे का लोटा लेना है, उसमें गंगाजल भरना है। अब आपको सूर्यास्त होने से पहले किसी भी पीपल के पेड़ के पास जाना है। ये सबसे पहले एक लोटा जल इस पीपल के पेड़ पर आपको अर्पित करना है। पांच तरीके की मिठाइयाँ पर रख देनी है। दोस्तों, एक बात की जानकारी आपको हम बता दें, भगवद गीता में लिखा हुआ है कि भगवान श्री कृष्ण ने बोला है कि पेड़ों में मैं पीपल का पेड़ हूं, इसीलिए पीपल के पेड़ को एक देव पेड़ बोला जाता है। पीपल के पेड़ में 33 कोटि देवी देवताओं का वास होता है।
आपने देखा भी होगा कि पीपल के पेड़ पर लोग मौली धागा बांधते हैं, पीपल के पेड़ पर जल अर्पित करते हैं, शनिवार को वहां पर दिए भी जलाते हैं और इस शनि प्रदोष के दिन अपनी यह उपाय कर लिया तो आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नति भी होगी और मान के चलिए भगवान शनि देव जी की कृपा से आपके घर पर कभी भी कोई भी प्रकार का समस्या नहीं आएगी। इसी प्रकार से दोस्तों, आप जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, ये बीमारी से मुक्ति पाने का महा उपाय। अगर आप लंबे समय से बीमार चल रहे हैं, आप चाहते हैं कि आपकी बीमारी ठीक हो जाए, आपकी बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाए, भगवान महादेव का आशीर्वाद मिल जाता, आपको क्या करना है, इस शनि प्रदोष के दिन सुबह से लेकर के रात के बीच में आपको किसी भी शिव मंदिर जाना है। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर आपको ले जाकर के धतूरा चढ़ना है। अगर आपने ये उपाय कर लिया तो मान के चलिए भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपकी बीमारी ठीक हो जाएगी। अब दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ का आपका साक्षात आशीर्वाद मिल जाए तो इस बात का ध्यान रखिएगा, भगवान भोलेनाथ के नाम पर भगवान भोलेनाथ के मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुकों को जरूर कुछ दान कर दिया, चाहे सफेद चावल, चाहे दस रुपए, पंद्रह रुपए, और आपको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिल जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा।